हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल दी वैलू नौलेज पर जहांपे हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपर्टर नौलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइप में आगे बढ़ने में हेल्प करता है तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक के उपर और वो है उट जो है अपने शरीर में पानी कहाँ पे स्टोर करता है तो बहुत सारे लोगों को इसको लेके बहुत सारी गलत फेहमिया है वो आज हम आपको एकडम सिंपल लाइंग वेज में एकस्प्लेन करेंगे तो दोस्तो आपको ये जानके एकडम हैरनी होगी कि कैमल याने ऊट जो होता है उन साथ महिने तक बिना पानी के रहता है जी हाँ दोस्तो 7 महिने यने almost 200 से भी जादा दिन तो ये 200 से भी जादा दिन यने 7 महिने bigger पानी के कैसे रहता है तो बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि उट के ऊपर ये जो hump होता है यने आपने देखा होगा इस तरह कि उट के ऊपर ये जो hump होता है ऐसी mountain जैसा एक बना हुआ रहता है इसमें पाने store होता है ऐसे बहुत सारे लोगों को लगता है लेकिन सच्चाई ये नहीं है उट के उपर ये जो hump होता है उसमें वो fat store करता है और जब भी उसको खाने की कमी होती है वो यहाँ से fat लेता है और वो बिना किसे भी खाने के जिन पानी पीता है तो वो सारा पानी जो है उसके blood stream में चला जाता है याने उसके खोन में चला जाता है और ये जो पानी है वो पूरे ये उसको 7 मैने तक जिन्दा रेने को मदद करता है इसके अलावा आपको ये जान के भी बहुती ताजुब होगा कि अगर उट एक बार उसे अगर पानी मिल जाता है और वो पानी पीना शुरू कर देता है तो वो लगबख सक्तर लेटर से भी जादा पानी पी लेता है याने आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि कितना पानी जो है उसके blood stream में चला जाता है और जिसके वज़े से जो है वो आसानी से वो बिना पान कुछ इस तरह से होती है कि उसको पसीना भी कमाता है उसके वज़े से भी उसको पाने की जुरत जो है वो कम होती है और उसके बॉड़ी का टेंपरेजर जो है वो रात को एकदम कम हो जाता है और इसके वज़े से भी उसको कोई भी डिहाइडरेशन की प्रॉबलम नहीं होती ह और इसके वाज़े से उट जो है वो इतने लंबे टाइम तक बिना पानी के जिन्दा रहता है और वो जो उसके ब्लड स्ट्रीम में यानि जो खुन में जो पानी उसने स्टोर किया है वो जो है उसे हेल्प करता है इतने लंबे साइम तक बिना पानी के जिन्दा रहने को तो पानी स्टोर होता है उसके बलर स्ट्रीम में तो यह सारी इंफर्मेशन आप अच्छे से याद करके रोको यह सारा फैक्ट्स और फिगर्स जो है आपको कोई भी एक्जाम या इंटर्वी में पूछे जा सकते है इसके अलावा हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैलेबल नौलेश शेर किया है आप हमारे प्लेलिस में जाके टेक्नोलोजी से लेके हेल्थ तक और जीके से लेके करन्ट अफ्रेस तक बहुत सारी जानकारी देख सकते हो और हमारा प्लेलिस टेक पूरा घ्यान का भंडार है आप यह एक बार ज़रूँ चेक कर लेना क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारी उसफुल इंफर्मेशन मिल जाएगी तो हमारे वीडियो रगुलरी देखते रहो हमारे वीडियो को लाइक करो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो जिससे आपको ऐसी वैलोबल इंफर्मेशन गर बेटे मिलते रहेगी और वो भी एक ही चैनल से तो यह वीडियो में बस इतना ही था जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टन टॉपिक के साथ कुछ और इंटरस्टिंग नॉलेज के साथ तब तक के लिए बाई बाई दोस्तो थैंक्यू वेरी मच